हेलो ब्यूटीफुल सोल्स, आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही यूनिक technique बताने वाली हूँ। इस technique का यूज़ करके आप specific person को मैसेज भेज सकते हैं, वो भी बिना मोबाइल, बिना किसी फिजिकल इक्विपमेंट के। केवल आप अपने माइंड से किसी को मैसेज भेज सकते हैं इस technique का यूज़ करके। ओके, और ये बहुत ही यूनिक technique है। सो, आपको जिस भी पर्सन को मैसेज भेजना है, इसके लिए एक कंडीशन है कि आप उस पर्सन को जानते हो और वो पर्सन भी आपको जानता हो। ऐसा नहीं है कि किसी भी न्यू पर्सन को आप इस technique से मैसेज भेजें या किसी ऐसे पर्सन को जो अननोन हो। इस technique के लिए कंडीशन ही यही है कि आप उस पर्सन को पहले से जानते हो, वो पर्सन भी आपको जानता हो। ओके, और वो पर्सन कोई भी हो सकता है, कोई भी specific person, your friend, your BF, your GF, your in law, your brother, sister, कोई भी हो सकता है। इनफैक्ट किसी एनिमल को भी भेज सकते हैं। ओके, वाइब्रेशन वो भी फील करते हैं। सो आप किसी को भी भेज सकते हैं। पहले आपको उस पर्सन को डिसाइड करना है जिसको आपको सेंड करना है मैसेज। अब इस technique को अप्लाई कैसे करना है? फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास जिस भी पर्सन को मैसेज सेंड करना है उनकी एक फ़ोटो होनी चाहिए। आपको उस पर्सन की फ़ोटो को लेके एक शांत जगह पे बैठ जाना है। आपके पास फ़ोटो होना ज़रूरी है और फ़ोटो एकदम क्लियर, क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। ऐसी फ़ोटो होनी चाहिए जिसमें उस पर्सन की आंखें बिल्कुल क्लियर नज़र आ रही हों। आंखें बिल्कुल क्लियर हों, ध्यान रखें आपकी तरफ देखते हुए, सामने देखते हुए आंखें वाली फ़ोटो होनी चाहिए। ऐसी फ़ोटो को लेके आप बिल्कुल शांत जगह पे बैठ जाएंगे, ऐसी जगह पे जहाँ पे आपको पीस हो, कोई आके बीच में डिस्टर्ब ना करे कि आप क्या कर रहे हो। ओके, ऐसे प्लेस पे बैठ जाएंगे। फ़ोटो आपके पास होना चाहिए जिसमें आंखें नज़र आ रही हो, बिल्कुल क्लियर, क्रिस्टल क्लियर आंखें नज़र आ रही हो। अब क्या करना है, पहले आप कुछ सेकंड के लिए एक मेडिटेशन कर लेंगे या दो तीन मिनट का डीप ब्रीदिंग कर लेंगे, जिससे आपके थॉट्स रिलैक्स हो जाएं और आपका माइंड भी रिलैक्स एंड काम स्टेट में आ जाए। Then आपको हाथ में उस फोटो को लेना है और उसकी जो आंखों में, जो भी पर्सन है उनकी आंखों में देखना है। Twenty second, thirty second, forty second इस तरीके से देखना है। कुछ बोलना नहीं है, सिर्फ आंखों पे देखना है, बाकी फेस पे कहीं नहीं देखना, केवल आंखों में देखना है। आंखों में देखते हुए जब आपको बीस सेकेंड, तीस सेकेंड बाद एक कनेक्शन फील होने लगे कि उस पर्सन से आपको एक कनेक्शन फील हो, उसके बाद आपको अफर्मेशन देनी है। अफर्मेशन नहीं, मैसेज देना है जो भी आप उस पर्सन को बोलना चाहते हो। बिल्कुल निशाना आंखों पे होना चाहिए, आपकी जो फोकस है वो बिल्कुल आंखों पे होना चाहिए कि आप, आप आंखों में उतर चुके हो। अब आपको बोलना है, बिल्कुल जो भी आप बोलना चाहते हो वो बोल सकते हो उस पर्सन को कि हम बात करेंगे, हम बहुत खुश हैं, जो भी आपका मैसेज है, कुछ भी मैसेज हो सकता है आपके पर्सन के लिए। तो जो भी आपका मैसेज है कि हम बहुत हैप्पी थे, हम बहुत हैप्पी हैं, हम बहुत अच्छे से बात करते हैं, ठीक है, उनको हमेशा सारे पॉजिटिव सेंटेंस बोलने हैं। ध्यान रखें कोई भी आप नेगेटिव सेंटेंस या कड़वाहट वाली चीज़ें ना बोलें कि ये चीज़ गलत हुई, आप मुझे मैसेज नहीं करते, आप मुझे कॉल नहीं, ऐसी चीज़ें नहीं बोलनी जो ब्लॉकेज क्रिएट करें। केवल पॉजिटिव सेंटेंस बोलने हैं। और जब आप जितना आपको बोलना है आपने बोल दिया, देन फोटो को साइड में रख दें, अपना काम करने लगे और आपको बहुत जल्दी रिजल्ट मिलेगा। आप देखेंगे कि जिस पर्सन को आपने भेजा है वो खुद से आपको मैसेज या कॉल करेंगे। ओके, कई बार बात नहीं हो रही होती है तो भी इसका पॉजिटिव रिजल्ट आता है कि सामने से कॉल मैसेज आ जाता है, क्योंकि ये telepathy का ही एक टाइप है। telepathy का एक टाइप है जहाँ पे आप Photo telepathy करते हैं और इसका जो आपकी वाइब्रेशन है, आपने आंखों से जो कुछ भी बोला, आपकी वाइब्रेशन उनकी आंखों के थ्रू उस पर्सन के पास चली जाएगी और आंखों से हार्ट में वाइब्रेशन जाती है। बहुत ही लॉजिकल है। अगर आपने इस technique को कभी अप्लाई नहीं किया तो एक बार ज़रूर अप्लाई करें और अपना एक्सपीरियंस शेयर करें इन द कमेंट सेशन.